नमस्कार, मैं हूं हिमांशु कुमार और आप देख रहे हैं Future Of India. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Infotech and software limited company के बारे में। देखिए, बहुत से लोगों का मानना है कि ये कंपनी आईटी सेक्टर से बिलोंग करती है क्योंकि इसका नाम में सॉफ्टवेयर लगा है, जबकि हकीकत यह है कि कंपनी फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करती है और एक एनबीएफसी कंपनी है। मैंने अपने पिछले कई वीडियो में आपको बताया है कि ये जो कंपनी है एक बैंक की तरह ही काम करने वाली कंपनी है, लोन वगैरह देती है और लोन से जो इंटरेस्ट मिलता है उससे इस तरह की जो कंपनियाँ होती हैं उनकी कमाई होती है। लेकिन लोग काफ़ी भ्रमित हैं, लेकिन मेरे जो व्यूअर है, मेरे जो सब्सक्राइबर है वो भ्रमित ना रहें। मैं स्पष्ट करता हूँ, यह आईटी सेक्टर से बिलोंग नहीं करती है, फाइनेंस सेक्टर में काम करने वाली कंपनी है। हालांकि इस कंपनी के नाम चेंज होने को लेकर पिछले कई दिनों से घमासान चल रहा है, लेकिन नाम फाइनली कब चेंज होगा ये तो वक्त ही बताएगा। हालांकि नाम चेंज होना जरूरी है क्योंकि जब कंपनी उस तरह के काम नहीं करती है तो उस तरीके का नाम रखना भी सही नहीं है। खैर, हम लोग चलते हैं काम की बात करते हैं। काम की बात यह है कि पिछले सात आठ सालों से देखेंगे तो सात आठ सालों में इस कंपनी ने अपना जो सबसे लंबा हाई बनाया था वो तकरीबन बारह तेरह रुपये के आसपास बनाया था और वो बनाया था इसी साल जनवरी में। हालांकि आप जनवरी के बाद से देखेंगे, यानी कि जब अपने इसने बारह तेरह रुपये का हाई बनाया था वहाँ से, तो इसका share price धीरे धीरे डाउन ही किया है और अभी डाउन जाकर इसका प्राइस दो अढ़ाई रुपये के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। यानी कि तकरीबन सात आठ महीनों में यदि देखें तो यह स्टॉक लगभग पचास परसेंट के आसपास टूट चुका है या उससे अधिक टूट चुका है। और इसके इतने टूटने की वजह से, यानी share price के डाउन जाने की वजह से इसका मार्केट कैप भी कम हो गया है। इसका वैल्यूएशन यानी कि मार्केट कैप कम होकर तकरीबन दो सौ पैंतीस करोड़ के आसपास पहुंच गया है। हालांकि जब इसने बारह तेरह रुपये का हाई बनाया था उस समय इसका मार्केट कैप भी काफ़ी अधिक बढ़ गया था। और किसी भी कंपनी का वैल्यूएशन बढ़ना जरूरी है, तभी कंपनी Penny Stocks से निकलकर स्मॉल कैप, फिर मिड कैप और फिर लार्ज कैप कंपनी की श्रेणी में जाती है। तो कहीं ना कहीं इस मामले में कंपनी ये पीछे है और इसके पीछे की वजह भी यह है कि इसका मैनेजमेंट कहीं ना कहीं ठीक से काम करते हुए नज़र नहीं आ रहा है। खैर, जो नया अपडेट आया है उस अपडेट के बारे में आपको बताते हैं, फिर आगे क्या करना उसके बारे में बात होगी। नया अपडेट ये है कि सात नवंबर के दिन कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है। और ये मीटिंग क्यों हुई है, यदि आप इस कंपनी इस कंपनी के निवेशक हैं, आप इस कंपनी के रेगुलर व्यूवर भी हैं, तभी आपको यह बात पता होगी कि कंपनी का जो ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल है उसमें इंक्रीजमेंट करने की बात चल रही थी और उसी इंक्रीजमेंट की मंजूरी देने के लिए यह मीटिंग को रखा गया था। और फाइनली ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल में इंक्रीजमेंट को लेकर मंजूरी मिल गई है इस मीटिंग में। इससे कहीं ना कहीं जो सब्सक्राइबर उनको थोड़ा बहुत बेनिफिट देखने को मिल सकता है यदि हाल फिलहाल के दिनों में देखें तब। देखिए, इसमें होगा क्या कि कंपनी का जो ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल तकरीबन एक सौ तीस करोड़ के आसपास, उसको इसमें बढ़ाकर दो सौ तीस करोड़ के आसपास किया जाएगा। ये सेम वैसे ही होगा जैसे राइट इशू के जरिए कंपनियां फंड रेज करती हैं। हालांकि यहाँ राइट इशू नहीं लाया जाएगा, ये होगा आपको पोस्टल बैलेट के जरिए। देखिए, इसके लिए कंपनी कंपनी के डायरेक्टर्स ने क्या किया है कि शेयर धारकों की मंजूरी प्राप्त करने के लिए पोस्टल बैलेट की सूचना को मंजूरी दे दी है। यदि पोस्टल बैलेट के जरिए इसको करना है तो शेयर धारकों की मंजूरी चाहिए। और दूसरी बात कि पोस्टल बैलेट्स के संचालन के लिए प्रबंध निदेशक और कंपनी के सचिव को नियुक्त किया गया है, जिनकी निगरानी में सारा काम होगा, जिनके संचालन में सारा कार्य सही तरीके से और सही समय पर पूरा किया जाएगा। तो देखिए, इससे होगा क्या कि कंपनी का जो ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल है अभी एक सौ तीस करोड़ को दो सौ तीस करोड़ हो जाएगा और इससे जो पैसा मिलेगा वो कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने में, जुटाएगी, लगाएगी। कंपनियां जब भी फंड रेज करती है, चाहे वो किसी भी तरीके से करे, तो उस पैसे को कंपनी ज़्यादातर ये करती है कि यदि उसके पास कर्जा है तो पहले कर्जा को कम करती है और फिर बचे हुए पैसे को जरूरी कार्यों में लगाती है। तो इसके ऊपर भी कर्जा जो थोड़ा बहुत है वो कम करेगी और उसके बाद कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने पर भी ध्यान देगी। तो इसीलिए मैंने कहा कि इसका फ़ायदा थोड़े समय के लिए आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन लंबी अवधि अवधि की बात करें तो लंबी अवधि में किसी भी कंपनी को फ़ायदा तब मिलता है जब उसका जो फंडामेंटल है वो बेहतर होते हुए दिखे। लेकिन यहाँ पर इसका फंडामेंटल बेहतर होते हुए नहीं दिख रहा है, क्योंकि पिछले दो क्वार्टर से देखेंगे तो कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू प्राप्त हो रहा है सेम प्राप्त हो रहा है, प्रॉफिट में भी कुछ खास अंतर नहीं है। हालांकि पिछले बार के यानी कि जो क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था उसमें इस कंपनी का प्रॉफिट क्वार्टर फोर के मुकाबले कम ही हुआ है। और अभी जो कंपनी के क्वार्टर के नतीजे आने वाले हैं यानी कि क्वार्टर टू के, अब चूँकि ये आ, इसके ऑथराइज शेयर कैपिटल की इंक्रीजमेंट को लेकर मंजूरी मिल गई है, तो इसकी वजह से रिजल्ट अच्छे आते हुए दिख सकते हैं। आते हैं तो जाहिर सी बात है share price में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो यदि आप इसमें इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं और निकलना चाहते हैं, मान लीजिए ऊपरी लेवल पर कोई बाई किया है, फंस गया है, तब आपके लिए अच्छा मौका हो सकता है। share price में तेज़ी जाने के बाद आप इसमें से निकल सकते हैं। और यदि आपका नज़रिया लंबी अवधि का है, दस साल बीस साल, तब तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन Penny Stocks में इतनी लंबी अवधि का नज़रिया खासकर इस तरह के Penny Stocks में मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। बाकी आप अपना देख लीजिएगा। और यदि कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उसके लिए मेरे तरफ से ना रहेगा, क्योंकि इसका मैनेजमेंट और इस कंपनी का फंडामेंटल मुझको भविष्य में भी बेहतर होते हुए नहीं दिख रहा है। ये आपको सुनने में थोड़ा बुरा लग सकता है, लेकिन सच यही है। उम्मीद करता हूँ जो बातें मैंने आपको बताई समझ में आई होंगी, या अपडेट या जानकारी अच्छी लगी होगी। मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट में जरूर पूछिए। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप Angel One में अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।